हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं दीपिका आज फिर लेकर आई हूं आप लोगों के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन। जी हाँ, sainik school से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं। एक्चुअली कुछ बच्चों की मेरे पास इंक्वायरी आ रही थी, बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे थे कि मैम बताइए best sainik school कौन-कौन से हैं, कौन सा फर्स्ट नंबर पर आता है, कौन सा स्कूल जो है वो सेकंड नंबर पर आता है, थर्ड नंबर पर आता है। तो बच्चों आप लोगों के लिए मैं ये वीडियो लेकर आई हूं। आज हम यहाँ देखेंगे कि कौन से ऐसे स्कूल हैं जो बेस्ट 5 sainik school हैं। लेकिन उससे पहले हम यहाँ पर ये देखेंगे कि sainik school से भी पहले जो देश के 5 राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल हैं वो कौन-कौन से हैं। तो आप सबको पता होगा भारत में सिर्फ 5 मिलिट्री स्कूल हैं। राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल कितने हैं? 5 हैं। और ये sainik school से भी ज्यादा अच्छे स्कूल हैं, पर यहाँ एडमिशन लेना इतना आसान तो नहीं है। क्यों नहीं है ये देख लेते हैं। अभी सबसे पहले ये देखते हैं ये जो राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल हैं ये कितने हैं। तो भाई 5 हैं और कहां कहां हैं? तो सबसे पहला है हमारा अजमेर में, धौलपुर में, उसके बाद बैंगलोर में, कर्नाटका के बैंगलोर में, फिर बेलगाम में, बेलगाम में, उसके बाद ये दो राजस्थान में है और कहाँ है ये कर्नाटका में। उसके बाद एक स्कूल है हमारा शिमला में, तो एक है ये हमारा हिमाचल में। ठीक है, ये हमारे 5 राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल हैं। लेकिन यहाँ एडमिशन लेना बहुत टफ है। क्यों? इसलिए क्योंकि यहाँ पर 70% रिजर्वेशन जो दिया गया है ये उन बच्चों को दिया गया है जिनकी फैमिली, जिनके पेरेंट्स या तो देश को यानी एयरफोर्स, आर्मी, नेवी इनमें अपनी सर्विसेज दे चुके हैं या एट प्रेजेंट दे रहे हैं। तो 70% यानी 70% सीट्स जो होती हैं ऐसे बच्चों के लिए ऑलरेडी रिजर्व हैं। ठीक, अब बचती हैं कितनी? 30% सीट्स। तो ये जो 30% सीट बचती हैं ये सिविलियंस के लिए हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का जो कंपटीशन है बाहर के बच्चों के लिए वो थोड़ा सा यहाँ पर टफ हो जाता है, क्योंकि सीट्स का परसेंटेज कितना है? 30%, 70% रिजर्व है ऑलरेडी। जो लोग देश की सेवा कर रहे हैं, देश में अपना योगदान दे रहे हैं एयरफोर्स या आर्मी या नेवी में, तो उनके लिए रिजर्व हो गई, उनके बच्चों के लिए रिजर्व हो गई। तो ये सबसे बड़ा यहाँ टफ चैलेंज है। पर ऐसा नहीं है कि इन 30% सीट्स पे कोई जाता नहीं होगा, बिल्कुल जो बच्चे अच्छी मेहनत करेंगे वो बिल्कुल सफल होंगे अपने जीवन में। तो ये तो बच्चा हो गए 5 राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल जो बेस्ट स्कूल हैं। ठीक है, डिफेंस में बेस्ट स्कूल है। इसके बाद हम देखते हैं जो sainik school है। तो आप सबको पता है कि टोटल sainik school जो है वो कितने हैं? 33 sainik school हैं, बाकी कुछ नए प्रोजेक्ट चल रहे हैं। कितने हैं? 33 हैं। अब इन 33 में से हम कैसे सिलेक्ट करें कि हमारे लिए कौन सा बेस्ट है, कौन सा फर्स्ट नंबर पर आता है, कौन सा सेकंड नंबर पर आता है, कौन सा थर्ड नंबर पर आता है। तो देखो, ये देखा जाता है कि स्कूल का सक्सेस रेट क्या है, सक्सेस रेशियो क्या है, सक्सेस कितने बच्चे वहां से सक्सेस हो रहे हैं। तो मैं आपको बताती हूं, सबसे पहला जो स्कूल है हमारा वो कहाँ का है? खोराखाल का स्कूल है, यूके का, यानी उत्तराखंड का। यहाँ का जो सक्सेस रेट है वो सबसे ज्यादा है, सक्सेस रेशियो इस स्कूल का सबसे बेहतरीन है। उत्तराखंड में ये स्कूल है, कहाँ पर? नैनीताल, नियर बाय नैनीताल है ये स्कूल, ठीक है। इस स्कूल की जो एकेडमिक एजुकेशन है, यहां से सबसे ज्यादा बच्चे सिलेक्ट होते हैं एनडीए में। एनडीए का जो परसेंटेज है, यहाँ का सक्सेस परसेंटेज वो सबसे ज्यादा है। उसके अलावा यहाँ बच्चे यूपीएससी में means IAS, IPS, NDA, air force, navy, इन सब में बेस्ट परफॉर्मेंस रहता है बच्चों का। और जो परसेंटेज है ना, यहाँ का सक्सेस रेशियो जो है वो 27% है। 27 का सक्सेस रेशियो है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो खोड़ाखाल का जो स्कूल है वो best sainik school है, नंबर वन पर आता है। अब ऐसा नहीं है कि अगर बच्चे 27 परसेंट के जो बच्चे हैं वो अगर सफल हो रहे हैं तो बाकी बच्चे क्या करेंगे, जी नहीं, अपनी अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग जो है बच्चे अपना करियर चूज करते हैं। लेकिन जो बच्चे एनडीए में सिलेक्शन लेना चाहते हैं, जो बच्चे आईएएस बनना चाहते हैं, आईपीएस बनना चाहते हैं, यूपीएससी में अटेम्प्ट देना चाहते हैं, उनका परसेंटेज जो सक्सेस परसेंटेज है वो बहुत बेहतरीन है इस स्कूल का, इसलिए ये स्कूल जो है फर्स्ट नंबर पर आता है। अब हम देखते हैं सेकंड कौन सा है। तो सेकंड जो हमारा स्कूल है वो है हमारा सूरजपुर का हिमाचल प्रदेश का sainik school. जी हाँ, ये sainik school भी टक्कर देता है उत्तराखंड के स्कूल को। क्यों? क्योंकि यहाँ का जो सक्सेस रेट है वो भी बेहतरीन है, 21%। यहाँ बच्चे, जो भी बच्चे NDA, air force, army, navy, उसके अलावा एसएसबी के इंटरव्यू में बैठते हैं जो बच्चे, जो बच्चे यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, आईएएस, आईपीएस, बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट रहता है इस स्कूल से भी। तो यहाँ का जो सक्सेस रेशियो है वो 21% है, इसलिए मैंने इस स्कूल को सेकंड नंबर पर रखा है। सेकंड नंबर पे मैं क्या रखूंगी, ऑलरेडी ये स्कूल सेकंड नंबर पर है, क्योंकि बच्चों का लाइफ का जो उनका फ्यूचर है ना, बहुत ही बेहतरीन रहता है इस स्कूल से भी। अब आते हैं हम थर्ड नंबर पर कि थर्ड नंबर पर कौन सा स्कूल है। तो थर्ड नंबर पर जो हमारा स्कूल है वो है सतारा, महाराष्ट्र। जी हाँ, इसकी जो नींव डाली थी उस समय के श्री यशवंत राव चौहान, जो वहां के कौन थे, चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने इस स्कूल की नींव डाली थी। ठीक है, ये स्कूल भी बेस्ट स्कूल है और ये थर्ड नंबर पर आता है। इस स्कूल का जो सक्सेस रेशियो है, चाहे वो एसएसबी हो, यूपीएससी एग्जाम हो, एनडीए हो, नेवी हो, एयरफोर्स हो, कोई भी एग्जाम हो, हर एक एग्जाम में यहाँ का जो सक्सेस रेट है वो रेट है हमारा 20%। 20% का हमारा सक्सेस रेट है इस स्कूल का। 21, 20 के अराउंड जाता है, 21 से लेके 20 के अराउंड जाता है। तो ये स्कूल भी महाराष्ट्र का बेस्ट स्कूल है, sainik school में थर्ड नंबर पर आता है। उसके बाद देखते हैं हम फोर्थ नंबर का स्कूल। तो फोर्थ नंबर पर जो हमारा स्कूल है वो है राजस्थान में चित्तौड़गढ़ में। ये हमारा फोर्थ नंबर का sainik school है। अब हम देखते हैं इसका सक्सेस रेशियो क्या है। तो भाई वही बात हो गई, यूपीएससी हो, एसएसबी हो, एनडीए हो, नेवी हो, एयरफोर्स हो, इन सब में इसका सक्सेस रेट जो है वो 90% है। 19% का सक्सेस रेशियो रहता है बच्चों का। बाकी बच्चे भी ऐसा नहीं है कि घर में बैठते हैं, घर में बैठ जाते हैं, स्कूलिंग कंप्लीट हो गई, जी नहीं। आर्मी का जो एनवायरनमेंट होता है, बच्चों की जो अपब्रिंगिंग होती है वो बेस्ट होती है। हम सबको, मुझे आई डोंट थिंक सो मुझे ये बताने की ज़रूरत है, क्योंकि वहाँ का जो बच्चा सिक्स क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास तक जो उसका माइंड सेट किया सेट किया जाता है बचपन से लेके एक यंग एज तक, वो बहुत ही अलग लेवल पर होता है। जो नॉर्मल बच्चे होते हैं और जो sainik school में पढ़ने वाले बच्चे होते हैं उनमें ज़मीन आसमान का अंतर होता है। उनके माइंड सेट में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। उनकी फिजिकल एक्टिविटी से लेके उनकी मेंटल एक्टिविटीज़ जो होती है ना, वो बेहतरीन होती है और बहुत स्ट्रांग होती हैं। तो वो बच्चे अपनी अपनी कोई बिजनेस की लाइन में, कोई अपने जॉब अगर कोई करना चाहता है प्राइवेट सेक्टर में, कोई बाहर एब्रॉड जाना चाहता है, ज़्यादातर बच्चे एब्रॉड चले जाते हैं तो एब्रॉड जाना चाहता है कोई बच्चा, हर फील्ड में वो एक्सपर्ट होते हैं और कहीं भी जीवन में मात नहीं खाते हैं। तो मैंने बताया फोर्थ नंबर पर जो हमारा आता है स्कूल, वो राजस्थान का चित्तौड़गढ़ वाला स्कूल जो है वो फोर्थ नंबर पे है और यहाँ के बच्चों का सक्सेस रेशियो जो है 90% है।
अब देखो, मैं एक आइडिया दे रही हूँ जो डिटेल मैंने इंटरनेट से निकाली है, इकट्ठी की है इंटरनेट से, आ, इनकी जो ऑथेंटिक साइट है वहाँ जाके जो एक लिस्ट मैंने देखी उसके बिहाफ पर ये परसेंटेज जो है ऊपर नीचे भी हो सकते हैं। पंद्रह की उन्नीस की जगह बीस हो सकता है, इक्कीस की जगह बाईस हो सकता है, लेकिन एक अप्रोक्सीमेट जो आइडिया लिया है वो यही है, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पर। तो नेक्स्ट और लास्ट हमारा जो पांचवें नंबर पर आता है वो आंध्र प्रदेश का कौन सा है? कुरुकोंडा। कोरुकोंडा जो है आंध्र प्रदेश का, ये पांचवें नंबर पर, फिफ्थ नंबर पर आता है। और इसकी जो नींव डाली थी वो डाली थी भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू नेहरू ने। जवाहरलाल नेहरू जो थे उन, आ, उन्होंने इसकी प्रदेश के पहले प्रधानमंत्री, उन्होंने इसकी नींव डाली थी इस स्कूल की आंध्र प्रदेश में। और इसका भी जो परसेंटेज है ना, सक्सेस रेशियो जो बच्चों का, वो 90% है। बिल्कुल सेम जैसे कि हमारा लास्ट वाला जो स्कूल था उसका जो सक्सेस रेट है, राजस्थान का जो स्कूल है इसका जो सक्सेस रेट है वो 90% है। ऐसे ही आंध्रा का जो कुरुकोंडा है वो भी 90% इसका सक्सेस रेट है। बच्चे एनडीए में हो, एसएसबी में हो, किसी भी एग्जाम में अगर वो बैठते हैं तो अपनी लाइफ में सक्सेस होते हैं। 90 हो सकता है मे बी 20% भी हो, बट अप्रोक्सीमेट आइडिया ये जो है मैंने इंटरनेट से पढ़ने के बाद निकाला, वो एक आइडिया और वो एक उसके बिहाफ पर मैं स्कूल के नंबरिंग आपको बता रही हूँ। तो आई होप सो आपको समझ में आया होगा कि देश के बेस्ट पांच sainik school कौन-कौन से हैं और क्यों हैं। सबसे पहले यूके का, हिमाचल का, उसके बाद महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र के बाद राजस्थान का और राजस्थान के बाद आंध्र प्रदेश का। ये पांच sainik school जो हैं सक्सेस के अकॉर्डिंग best sainik school हैं। होप सो कि आप लोगों को मेरी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी, वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ऐसी ही और इंफॉर्मेशन आप चाहते हैं तो हमारे SD Sainik School के साथ जुड़े रहिए। वहां पर मैं ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आती हूं, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you so much.